नमस्कार रितम में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अभिशेक पिये मोधी आज गुजराद के दो दिवस्य दौरे पर है इस दौरान पिये में साड़ा के जिले में 6,000 करोड के प्रोजेक्ट का शिला नयास किया साथी वहा के लोगों को संबोधित किया पिये में ने कहा कि आज करोड़ों रूपए के प्रोजेक्ट को शुरू किया गया है जिससे यहां के किसानों को मस्बूती मिले की और इससे पूरे देश के साथ कनेक्टिवीटी भी बढ़े की पिये मने आगे कहा कि इन पर योजना में साड़ा के आसपास के सभी जीलों को फायदा होगा विपक्षी के इंडी अलायंस को लेकर नैशनल कॉन्फरेंस के उपाध्याश और जम्मू कश्मीर के पूर्ब मुख्यमंत्र उमर अब्दुल्ला ने कहा कि जिस तरह से समाजवादी पार्टी और कॉंग्रिस के बीच लडाई सामने आई है वो अदुर्भागेपुर्ण है कि अगडबंदन के लिए ठीक नहीं है मियूज अगे कहा कि यह जगड़ा नहीं होना चाहिए खासता और प्रक्ता जब चार से पांच राजियों में चुनाव होने चा रहे हैं पतादे की मद्रदेश विधान सभा च कॉंग्रेस के बीड कलेज सामने आई है जिसे लेकर उबर अब्दुल्ला का यह बयान सामने आया है दिल्ली के पूर्व उपमुख्य मंत्री मनीश शोदिया को सुप्रिम कोर्ट से बड़ा जटका लगा है दिल्ली शडाब घोटाला मामले में सोमवार को सुप्रिम कर दिया जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस एजबियन भट्टी की पीट सी बी आई और एडी के जरिये सी सोदिया के खिलाव जाज किये जा रहे मामलों पर पैसला सुनाते हुए कहा कि घोटाले से जुड़े कई सवाल के जबाभ अभेन नहीं मिले है वोट ने कहा कि अगर डीचली आदालत में छे महिने में मुकादमा खत्म नहीं होता तो उसी सोदिया जमानत के लिए दुबारा आवेदन दे सकते हैं जम्मु कश्मीर में एक बार फिर टारगेट किलिंग का मामला सामने आया है कश्मीर में फिर आतंकियों ने प्रवासी मजदूर को गोली मार कर हत्या कर दी है यह मामला पुलवामा के एक गाउं का है जहां यूपी के रहने वाले मुकेश कुमार को आतंकियों ने निशाना कर दी जिसमें पुलिस इंस्पेक्टर बलिदान हो गए थे हमले के बाद इलाके की घेरा बंदी की गई और मामला दर्ज कर लिया गया इस हमले की जिम्मेदारी आतन के संगठन टियारेफ लश कर लेनी है गाजा में युद्ध विराम को लेकर यूएन में जॉर्डन के प्रि स्ताओं से खुद को दूर रखा वहीं भारत के इस रूप के विपक्षी दलों के नेताओं ने आलोचना की थी जिस पर अब विदेश मत पर इस जैशंकर ने अपनी प्रतिक्रिया दी है बोपाल के एक टाउन हॉल में बोलते हुए जैशंकर ने कहा कि आज एक अच्छी सर इसराइल की आरेंडोम एक ऐसी मिसाइल पर नाली है जो रॉकेट को हवा में ही खतम कर देती है इसी तरह भारत भी अपना आरेंडोम बना रहा है तीन लेयर वाला यह मिसाइल सिस्टम सतर से हवा में मार करने में सक्षम होगा या दुश्मन के हवाई जहाज पाइटर इशो में शामिल हो जाएगा जिसके पास खुझ की हवाई सुरक्षा पढ़ना ली है महराष्ट के शिंदे गुट और अजीद पवार गुट के विधाय को अयोग करार देने वाली याचिका पर सोमवार को सुप्रिम कोर्ट में सुनवाई की गई स्पीकर की तरब से पेश सॉलिसीटर जेंडर ने कहा कि विधानसवा सत्र दिपावली और क्रिस्मस की छुष्टी के चलती कुछ भी लंब होगा फिर भी 31 जनवरी तक आयोगिता से जुड़ी याचिकाओं के निप्टारे के पोशिश करेंगे जिस पर सुप्रिम कोर्ट ने महराष्ट विधानसव स्पीकर को आदेश किया कि वह 31 दिसंवर की तारीक तर शियुसेना विधायक की अयोगिता से जुड़ी याचिकाओं का निप्टारा करें वहीं NCP के अजीत पावार खेमे के विधायक के मामले में 31 जनवरी तक निप्टारा करें मुख्य मंत्री पुषकर सिंग धामी की अध्यक्षता में हुई मंत्री मंदल की बैठक खत्म हो गई है कैबिनेट बैठक जड़ी बोटी योजना गुप्तकाशी को नगरपंचायद बनाने का निड़ है सुक्ष्म एवं लगु उधम विभाग के पैकेज नीती में संशो पर आर्थिक और आजनेतिक उतल पुतल के बावजू भारत का आर्थिक लिकास जारी है इस बेच निती आयोग ने 2047 ना भारत की अर्प्रिवस्ता को करेब 30 लाग करो डॉलर का पहुंचने का अनुमान लगाया है दरसल निती आयोग के मुख्य कारे पालक अधिकार बेव पहले तीन महिने में इसे पेश किया जाएगा जिसका उदेश 2047 ना भारत को करीब 30 लाग करो डॉलर की विक्सित अर्प्विवस्ता बनाना होगा इस लक्ष को हासिल करने के लिए जरूरी संस्थाग और रसनात्मक बतलाव की रूप रेखा भी तैयार की जा रही है वंडेवी शुकप के 29 मैच में भारत ने इंग्लेंड को 100 रनों से हराख इस टुनामेंट में लगातार 30 जीत हासिल की लखनव के इकानल स्टेडियम में इंग्लेंड के कप्तान जोस बटलर ने टॉस जीत कर पहले गेंदवाजी का पैसला किया जिसके बाद भारत 50 ओबर म नौ विकेट पर 239 रन बनाये जिसमें भारत के कप्तान रोही शर्मा का 87 रन और सुरिकुमार यादव 49 रनों की पारे का अहम योगदान रहा वही इसके बाद इंग्लेंड ने 34.5 ओबर में 139 रन पर ही सिमट गई इस दोरान भारती गिंदबाज मुहम्मद शमी ने 22 रन गुम्रा ने 32 रन देकर तीन सफल ताहासिल की वही कुलदीप यादव ने दो और रबिंदर जटे जाने एक विकेट अपने नाम किया और इसी के साथ भारत से में फाइनल में पहुँच गया साथी वर्ड कप के इतिहास में सबसे ज्यादा मैं जीतने वाली दूसरी टीम भी भारत बन गया है रोई शेट्टी की आने वाली फिल्म सिंगम अगेन इन दुनों खूब चर्चा में है हाल ही में फिल्म से सॉलिट एक्शन की सीन की तस्वीरे सामने आई थी वही और फैंस के एकसाइटमेंट को बढ़ाते हुँ सिंगम अगेन से रडबीर सिंग का फ भाले राओ के रोल में नजर आने वाले रडबीर सिंग इस पोस्टर में बैक्ग्राउंड में भगवान हनुमान की तस्वीर भी नजर आ रही है इसे देख फैंस के एकसाइट में और बढ़ गई है वहीं रडबीर सिंग का पोस्टर शेयर करते हुए अजर्ड रेगर ने क्याप्शन में लिखा कि मेरी स्कॉल्ड का सब्सेक्ट को ख्यात ओफिसर हुए